हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम हिस्ट्री का मॉक टेस्ट लगाएंगे जिसमें हम आपसे हिस्ट्री के 20 क्वेश्चन पूछेंगे। तो वीडियो के लास्ट में आपने हमें कमेंट करके बताना है कि आप 20 में से कितने आंसर दे पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किसमें गायत्री मंत्र शामिल है? ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, सामवेद में या अथर्ववेद में? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऋग्वेद में। अगर बात की जाए गायत्री मंत्र की, इसकी रचना विश्वामित्र के द्वारा की गई थी और इसका वर्णन ऋग्वेद के तीसरे मंडल में किया गया है। और हाँ, साथ ही साथ एग्जाम में कई बार यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि गायत्री मंत्र मुख्य रूप से किस देवता को समर्पित है, तो यह सवित्री या सूर्य देवता को समर्पित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथी बौद्ध समिति किसके द्वारा आयोजित हुई थी? अशोक, कनिष्क, चंद्रगुप्त या हर्षवर्धन? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कनिष्क। अगर बात की जाए चौथी बौद्ध समिति की, यह कनिष्क के समय कुंडनवन कश्मीर में हुई थी और इसकी अध्यक्षता वासुमित्र के द्वारा की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरातन समय में कलिंग का महान शासक कौन था? अजातशत्रु, बिंदुसार, खारवेल या बिंबिसार? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Kharavela. Next question है, बंगाल में भक्ति आंदोलन के संत कौन थे? कबीर, तुलसीदास, विवेकानंद या चैतन्य? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Chaitanya. Next question है, बहमनी राज्य की राजधानी क्या थी? वारंगल, देवगिरी, इलिचपुर या गुलबर्गा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, गुलबर्गा। अगर बात की जाए बहमनी वंश की स्थापना की, इसकी स्थापना अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा तेरह सौ सैंतालीस में की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली किसने बनाई? जहांगीर, औरंगजेब, हुमायूं या शाहजहां? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Shahjahan. Next question है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस स्थान पर हुआ था? नांदेड़, पटना, पटियाला या ननकाना साहिब? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पटना में। अगर बात की जाए गुरु गोविंद सिंह के जन्म की, इनका जन्म सोलह सौ छियासठ में पटना में हुआ था। और इनसे संबंधित एक यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस सिख धर्म के गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी, तो वो की थी गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे में।
साथ ही साथ गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म के दसवें गुरु थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान ने शासन यहाँ से किया? श्रीरंगपट्टनम से, मैसूर से, हेलबीड से या बेलूर से? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए श्रीरंगपट्टनम से। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? अजंता, कुतुब मीनार, ताजमहल या खजुराहो? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अजंता। अगर बात की जाए अजंता की गुफाओं की, यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है और इसे उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कांसे की नटराज मूर्ति उदाहरण है चोल कला की, गंधार कला की, गुप्त कला की या मौर्य कला की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चोल कला की। अगर बात की जाए नटराज के मंदिर की, यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है और नटराज शिव जी का नाम है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कला को जहांगीर ने मुख्यतः संरक्षण दिया? मूर्ति कला, वास्तुकला, संगीत या चित्रकला? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चित्रकला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? इब्राहिम लोदी, राणा संगा, फिरोज शाह तुगलक या सिकंदर लोदी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Sikandar Lodi. Next question है, प्रसिद्ध प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? चदबरदाई, फिरदौसी, फैजी या जयदेव? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Jaidev. Next question है, तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया? 1526 एडी में, 1565 एडी में, 1576 एडी में या 1586 एडी में? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1565 एडी में। अगर बात की जाए तालीकोटा युद्ध की, यह युद्ध दक्कन के सुल्तानों और विजयनगर साम्राज्य के शासकों के बीच लड़ा गया था, जिसमें विजयनगर साम्राज्य के शासकों को हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामरूप किसका पुराना नाम है? असम, त्रिपुरा, नागालैंड या मिजोरम? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Assam. Next question है, असहयोग आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया? जवाहरलाल नेहरू, दादा भाई नौरोजी, चितरंजन दास या महात्मा गांधी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी महात्मा गांधी। अगर बात की जाए असहयोग आंदोलन की शुरुआत की, इसकी शुरुआत 1 अगस्त 1920 को की गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन संबंधित था संवैधानिक सुधार से, राजसी राज्यों के सुधार से, उच्च शिक्षा से या अकाल से? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, संवैधानिक सुधारों से। अगर बात की जाए साइमन कमीशन के गठन की, इसका गठन 8 नवंबर 1927 को किया गया था और यह भारत 3 फरवरी 1928 को आया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी में शिक्षा की शुरुआत किसने की? लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड कार्जन ने, लॉर्ड मैकाले ने या लॉर्ड बेंटिंक ने? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option number C, Lord Macaulay ने। अगर बात की जाए भारत में अंग्रेजी की शिक्षा की शुरुआत की, इसकी शुरुआत अंग्रेजी शिक्षा अधिनियम 1835 के तहत की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी तीनों गोलमेज सम्मेलन कहां पर हुए थे? कलकत्ता में, बंबई में, मैनचेस्टर में या लंदन में? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजनी नायडू, कस्तूरबा गांधी, एनी बेसेंट या विजय लक्ष्मी पंडित? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option number A, Sarojini Naidu. अगर बात की जाए प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष की, तो प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू और प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने सपने पूरे करते रहिए। जय हिंद।